आज मैं बना रही हूं एक जबरदस्त खामी था चावलों का जर्था तो आपने बहुत बनाया भी होगा खाया भी होगा लेकिन मैं आज बना रही हूं स्वहियों का जर्था यह बहुत बनाने में बहुत असान है और बहुत मज़ेदार बनता है तो इसके लिए चलें देखते हैं कि हमें किन किन चीज़ों की जरूरत है एक प्याला या एक छोटा पैकेट सोईयों का सोईयां बारीक होनी चाहिए एक प्याला चीनी एक प्याला दूल तीन अंडे एक प्याले से कुछ कम ओयल दो टेबल स्पून फ्रेश क्रीम या बलाई एक चुटकी औरेंज कलर चद अलाईचिना यह ब्लेंडर में हम पहले चीनी डालेंगे फिर दूद डाल लिएंगे साथ हम अलाईचिना डाल लेंगे यह चीनी दूद अलाईचिकों को पहले हम अलाईच कर लेंगे अब क्रीम भी डाल देंगे यह कलर डाल देंगे अंड़े डाल लेंगे अब इन्हें दुबारा अची तरह ब्लेंड कर लेंगे क्योंकि यह जितने अच्छे ब्लेंड होंगे उतनी अच्छी स्मया बनेंगे अब पैन में अल दालेंगे अब पैन में अल दालेंगे अच्छा अच्छा नहीं लगता खाने में अच्छा नहीं लगता खाने में इड में ठालेंगे आरीं अज़ स्मया में वगता क्यांन сторच आट अब ये स्वईया थोड़ी देद भूनने के बाद अब हम ये मिक्सर डाल देंगे और इस तरह तेजी से चम्मा चिलाले अब ही कुछ अब जा है का का फ़का एंगे अब हम कुछ देर के लिए धाग कर पकाएंगे लेकन थोड़ी थोड़ी देर के बाद चम्माच लाते रहने हैं यूँके इन में चीनी होने की वज़ा से नीचे लगने का ख़च्छा होते हैं यूँके आंच जरा धीमी रखनी है और इस तरह थोड़ी थोड़ी देर के बाद देखते रहने चम्माच लाते रहने अब देखें दूद गरा बिलकुल खुश्क हो चुका है अब मैंने ये दूसरे चूले पर तवा गरम कर लिया है तो तवा गरम है बिलकुल लेकिन आंच मैंने धीमी कर देनी है और तवे के उपर राते फिर इसे में तक्रीबन अधे घंटे के लिए दाम पे छोड़ दूगी लेकिन दाम के दोरान भी आपने कुछ देर के बाद इसमें चम्माच हला देनी है यह इस तरह थोड़ी थोड़ी देर के बाद आप चेक करते रहें ता के नीचे ना लगे अगर तो नॉन स्टिक पैन हो तो फिर तो नहीं लगता तो दूसरे में यह ज्यादा लगता है अब ही हम इसे दाम पे रहने देंगे मजीद यह तक्रीब नादा गेंटा गुजर चुक है इसे दाम पर पड़े हुए और अब यह तियार हो चुक है स्वईयों का जर्दा बास अब इसे डिश में नकालते हैं तो यह स्वईयों का जर्दा हमारा त्यार हो चुक है आप भी यह जरूर बनाएं और कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि आपको यह कैसा लगा है तो दौाओं में याद रखिएगा मिलते हैं इंशाला बहुत जल्द एक नई वीडियो में अल्ला हाफेज झालते हैं